नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS JUNCTION. और आप देख रहे हैं NEWS JUNCTION, आपके साथ है मोहम्मद MERAJ ALAM। इस वक्त हम मौजूद हैं अररिया में। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद है JDU की उम्मीदवार शगुफ्ता आजमी जी। मैडम, बहुत शुक्रिया समय देने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया भाई, आप तमाम चैनलों के तमाम लोगों का हम आभार व्यक्त करते हैं जिन्होंने हमारी भावनाओं को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक प्रयास किया है।
मैडम, लगातार जनता के बीच जा रही हैं, संवाद कर रही हैं, क्या फीडबैक मिल रहा है?
अच्छा है, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया माहौल है। NDA के प्रति लोगों का विश्वास बना हुआ है। जिस विकास और न्याय के साथ विकास का नारा मुख्यमंत्री ने दिया था, इस नारे को लेकर करके हम जा रहे हैं और डेवलपमेंट के मुद्दे पर जब हमारी बातें हो रही हैं, लोगों के साझा हो रहे हैं, तो हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। और निश्चित तौर पर मेरा भरपूर विश्वास है कि ये जो विश्वास मुख्यमंत्री ने अपने काम के बदौलत जो काम किया है बिहार में, बिहारों बिहारियों के लिए, इसके बदौलत पुनः हमें पूरी तरह से समर्थन मिल मिलेगा।
कांटे की टक्कर है अररिया में, क्या लगता है फतह कर पाएंगे?
हम्म, आपको लग रहे, मुझे तो नहीं लग रहे, मुझे तो कोई टक्कर ही नहीं दिख रहा है। और फ़तह की इंशाल्लाह मुझे भरपूर यकीन है कि इंशाल्लाह फिर हमारा जो NDA जिसने मुझे मुझ पर भरोसा कर कर के मैदान में उतारा है और लोगों की दुआओं और आशीर्वाद के लिए मुझे भेजा है, मुझे पूरा यकीन है कि लोगों का मुझे भरपूर विश्वास और पूरा दुआ और आशीर्वाद प्राप्त होगा।
विपक्ष ये कहती है मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना में कुछ काम नहीं हुआ, लगातार आप जनता के बीच जा रही है, गांव मोहल्ला जा रही है, तो क्या विकास आपको दिखता है?
निश्चित तौर पर आज पहले की परिस्थिति ये थी कि हम योजनाओं को एमएलए फंड से या पंचायती राज फंड से जो भी काम हुआ था तो उसमें बहुत सारी सड़कें और बहुत सारे जगह हम लोग नहीं पहुंच पाते थे। कम्युनिकेशन की दिशा में एक अमान परिवर्तन, एक क्रांतिकार, एक क्रांतिकारी योजना चली। आप देख रहे हैं कि गली नली योजना कितना प्रभावशाली हुआ है कि हम हर घर,
लेकिन पानी, ये कह रही है विपक्ष, पानी नहीं पहुंचा है।
देखिए निश्चित तौर पर इस पर काम चल रहा है। प्रगति जब का, कार्य प्रगति पर होता है, मूर्त रूप ले लेगा तो वो पूरी तरीके से, चूँकि ये एक मिशन है और मिशन के तहत कार्य प्रगति पर है तो निश्चित तौर पर कहीं पहुंचा है, शुरुआत हुई है और कहीं पहुंचने बाकी है। तो ये अपने मिशन को पूरा जब कर लेंगे तो निश्चित तौर पर हर घर घर जो जल का नल पहुंचाने की जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री NITISH KUMAR जी ने जो अपने निश्चय में रखा है, ये पहुंच जाएगा। आप देख रहे हैं बड़े तेज़ी से इस पर काम चल रहा है। तमाम गलियों में, गाँव के हर एक घर में हमें लगता है कि उसका जो निर्माण कार्य है बहुत तेज़ी गति से हो रहा है। निश्चित तौर पर जहाँ नहीं पहुँचा है वहाँ भी पहुँच रहा है। तो इस पर, इसमें कोई शक की बात नहीं है, आराम से वो, वो हमारे निश्चय में है और वो पहुँचना है।
महिला नेत्री हैं, JDU की उम्मीदवार हैं अररिया से, महिलाओं के लिए क्या?
देखिए, एक्चुअली में महिलाओं के लिए है कि महिला सशक्तिकरण की दिशा में हमारी सरकार ने बहुत ही बड़ा कदम उठाया था पंचायती राज में 50% आरक्षण। इस आरक्षण के तहत महिलाओं को एक राजनीतिक सामाजिक अधिकार मिला। राजनीतिक सामाजिक अधिकार जो मिला, इस अधिकार से महिलाएं आज सामाजिक और राजनीतिक कार्यों में अपना इंटरेस्ट लेना शुरू की। तो ये एक बहुत बड़ा अमान्य परिवर्तन था। मैंने भी आ, महिलाओं के लिए अपना एक विजन बनाया है, लेकिन समाज में आज भी महिलाओं के प्रति कुछ धारणाएं ऐसी पनप रही हैं जिस कारण से महिलाओं को क्या जो विकास, संपूर्ण विकास है वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमियां हैं। तो मेरी आ, महिलाओं के प्रति बहुत संवेदना है, मेरी बहुत सपने हैं। जो महिलाएं हैं बिहार की ख़ास करके, इनके प्रति मेरी बहुत अपने आ, सपने हैं कि महिलाएं किस तरह से समाज में काम कर सके और जो हमारा लिंग भेदभाव है आज भी जो समाज में जहाँ पर महिलाओं को घरेलू हिंसा का शिकार होना पड़ रहा है, जहाँ मानसिक उत्पीड़न है महिलाओं के बीच, जहाँ यौन शोषण का शिकार होना पड़ रहा है, इन तमाम चीज़ों की दिशा में मुझे एक बड़ा कदम उठाना है और मुझे सदन से लेकर इन मुद्दों पर सड़क तक लड़ाइयाँ लड़नी है, क्योंकि महिलाओं को जब तक पूर्ण रूप से अधिकार नहीं मिलेगा, सामाजिक उनके प्रति सामाजिक मानसिकता का बदलाव नहीं होगा, तब तक महिलाओं की हम विकास की बात पूर्ण रूप से कहें ये बेमानी होगी। इसलिए सामाजिक बदलाव और सामाजिक मानसिकता में महिलाओं के प्रति उनका जो बदलाव है वो अति आवश्यक है। बहुत कुछ हुआ है पंद्रह सालों के NITIsh कुमार।
कहा जा रहा है कि NITIsh KUMAR के शासनकाल में लड़की, बच्ची, महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं।
गलत है। मैं महसूस कर रही हूँ हमारे जैसी महिलाएं आज 12 बजे रात में, अभी हमारे साथ अफसाना परवीन है नगर परिषद की अध्यक्ष, ये सब हम सभी तो उपज हैं माननीय मुख्यमंत्री NITIsh KUMAR की। इन्होंने अगर पॉलिसी नहीं किया रहता, महिलाओं को चौखट से बाहर नहीं निकाले होते। और आप जो सुरक्षा की बात कर रहे हैं, महिलाएं, आपको याद है जंगल राज में सात बजे के बाद महिला का कोई लोग सात बजे के बाद बाहर नहीं निकलना पसंद करते
तो आज भी तो महिलाओं के साथ जो तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं, सवाल खड़ा हो जाता है।
ठीक है, ये सामाजिक, मैंने आपको कहा कि सामाजिक सामाजिक मानसिकता की बदलाव की आवश्यकता है। ये कोई भी सरकार नहीं कर सकती है। ये सामाजिक बदलाव की आवश्यकता है। उनकी मानसिकता में जब तक महिलाओं के प्रति, हमारी बेटियों के प्रति जब तक बदलाव नहीं आएगा, उनकी सोच उतने पर ही सिकुड़ी हुई है। ये बदलाव की आवश्यकता है कि महिला बेटियों के प्रति जो सम्मान होना चाहिए, बहनों के प्रति जो पुरुषों का सम्मान होना चाहिए उनके दिलों में, वो अब तक नहीं बदला है। वो पुरानी ही नीति पर, वो पुरानी ही मानसिकता पर अभी भी चल रहे हैं। ऐसे कुछ लोग हैं जो समाज को दूषित कर रहे हैं, महिलाओं को प्रताड़ित कर रहे हैं, महिलाओं को यौन शोषण का शिकार बना रहे हैं, महिलाओं के ऊपर शारीरिक उत्पीड़न कर रहे हैं। आप तो ये तमाम चीज़ों पर ही तो देखिए, आज जो हमारी समाज सुरक्षा वाहिनी जो हमारा काम कर रहा है, शराबबंदी शराबबंदी एक बहुत बड़ी वजह थी, क्योंकि ये समाज को पूरी तरह से इसने लोगों के अकल पर पर्दा डाल दिया था। इसने महिलाओं के प्रति जो सम्मान जो होना चाहिए था वहाँ लोग खो रहे थे, जानवर की स्थिति पैदा हो गई थी। तो इस ये जो मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने स्टेप लिया कि शराबबंदी हो, तो ये इसकी एक बहुत बड़ी वजह रही। दूसरे की आप देख रहे दहेज के विरोध में और सामाजिक बदलाव के विरोध में जो मुख्यमंत्री ने तमाम जो कारगर, देखिए एक आदमी होता है कि सिर्फ डेवलपमेंट पे काम करता है, माननीय मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने बिहार में सिर्फ डेवलपमेंट ही पर नहीं काम किया, बल्कि समाज सुधार पर भी काम किया है कि समाज हमारा कैसे सुधरे। ये बहुत बड़ी बात है। ऐसे ऐसे कई महापुरुषों जिनको याद किया जाता है, लोहिया जी हैं, इन तमाम लोगों की जो धारणा, कर्पूरी ठाकुर जी की धारणा, तो ये तमाम लोगों की विचारधारा हमारे मुख्यमंत्री NITISH KUMAR जी के विचारधारा से बहुत मिलती जुलती है।
जी, एक और सवाल है, अंतिम सवाल आपसे है। अगर आप जीत जाती हैं, अररिया की जनता विश्वास जताती है, तो तीन ऐसा काम बताइए जो अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए आप करेंगे।
सबसे पहले बाढ़ के निदान पर हमारे पूरी फोकस है। बाढ़ के लिए
ये वादा तो काफ़ी लंबे अरसे से चला आ रहा है, लेकिन इस पे काम
बट जिन प्रतिनिधियों ने नहीं किया है, नहीं किया है। ऐसे प्रतिनिधि चुने गए हैं जो पिछली सीट पर बैठ करके वापस आए हैं, विधानसभा में एक भी प्रश्न उनके नहीं आए होंगे, हमें नहीं लगता कि वो बोले होंगे। तो ऐसे प्रतिनिधियों की तो मैं बात नहीं करती, मैं अपनी बात कर रही हूँ। मुझे मुझे मैं सरकार से सबसे पहले बाढ़ के निदान पर काम करने के लिए उनका ध्यान आकृष्ट करूंगी और उनके लिए अररिया में बाढ़ के निदान पर मैं काम करूंगी निराकरण के लिए। महानंदा बेसिन की मैं बड़े पैमाने पर सरकार से मैं अपनी बात को साझा करूंगी और निश्चित तौर पर महानंदा बेसिन की लड़ाई लड़ करके हम सीमांचल में महानंदा बेसिन की और ख़ासकर अररिया के लिए महानंदा बेसिन की शुरुआत कराने का काम करेंगे। तो ये प्रोजेक्ट अगर आ जाता है तो निश्चित तौर पर बाढ़ का निराकरण हो जाता है।
दूसरा
दूसरी, शिक्षा की मजबूती, चूँकि शिक्षा का स्तर ठीक है, शिक्षा के प्रति लोगों में जागरूकता आई, पंद्रह सालों के कार्यकाल में शिक्षा में एक बदलाव आया है। लोग, हर लोग अब गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, जो हमारी निश्चय टू का पार्ट है, तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए हम तमाम लोग संकृत संकल्पित होंगे और इन्हें बिहार में हम लोग लागू करेंगे ताकि बच्चों को सरकारी स्तर पर जो प्राइवेट में बच्चे और उनके माँ बाप के जो आर्थिक शोषण हो रहे हैं वो ना हो, सरकारी स्तर पर ही उन्हें वो व्यवस्था मिल जाए जिससे हमारे बच्चे कंपटीशन में और आगे बढ़ सके।
तीसरा।
तीसरा है कि जो सामाजिक बदलाव है, हमारे यहाँ आज भी देखिए विकास बहुत कम है। आप गए होंगे गांव में तो यहाँ रोड, पुल, पुलियों का जो काम होना चाहिए वहाँ यहाँ अभी भी बहुत सारे गांव और बहुत सारे टोले हैं जो वंचित हैं। तो मैं समझती हूँ कि जो गली नली की योजनाएं जो चल रही हैं, मुख्यमंत्री जो योजनाएं चल रही हैं, उसके बावजूद जो विधायक फंड्स होते हैं उन पर जो विधायक का अपना जो योजना चलता है तो वो समान भागीदारी के साथ अगर चले और निश्चित तौर पर वहाँ पर चले जहाँ पर अधिक आवश्यकता है, तो निश्चित रूप से इस पर काम किया जा सकता है।
अंतिम सवाल पूछ रहे हैं, अपने विधानसभा क्षेत्र को क्या संदेश देंगे आप?
अपने विधानसभा को मैं यहाँ की मतदाताओं से मैं ये अपील करने करना चाहती हूँ कि यहाँ के मतदाता जाति, धर्म, बरादरी से ऊपर उठ करके मतदान करें और ये मत, ये ये उनका जो मत है ये बहुत ही अहमियत रखता है। इस बार की विधानसभा में इसलिए भी अहमियत रखता है क्योंकि इस बार विकास और विनाश की लड़ाई है। जब हम आप देखें पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल की, तो आज विकास की जो हम चर्चा कर रहे हैं, लोग चर्चा कर रहे हैं, तो ये विकास और विनाश की तरफ, तो मतदाता को हम ये कहना चाहेंगे कि आप विकास की तरफ देखें, विनाश की तरफ ना देखें तो अच्छा रहेगा। आप विकास चाहते हैं, सभी तबके, सभी जाति, सभी धर्मों का अगर विकास चाहते हैं तो निश्चित तौर पर आप अपना मुहर तीर छाप पर लगाएं और हमें विजय बनाएं, ताकि मैं आपकी बेबाक आवाज़ बन करके विधानसभा में आपकी समस्याओं के लिए लड़ाई लड़ सकूं।
चलिए, बहुत शुक्रिया समय देने के लिए। ये थी अररिया विधानसभा क्षेत्र की JDU प्रत्याशी शगुफ्ता आजमी दी। हमारे सारे सवालों का जवाब दी बेबाकी से। आप देखते रहिए NEWS JUNCTION.